नमस्कार दोस्तों, कलयुग के जीवन में सफलता का अर्थ है पैसों और सुख सुविधा की चीजों से जुड़ा हुआ है पैसा। आप इस दुनिया में जितना भी पैसा कमा लेंगे, दुनिया आपको उतना ही कामयाब कहेगी। पैसे कमाने की चाह में कोई व्यक्ति ये नहीं सोचता कि उससे भौतिक दुनिया की सुख सुविधा कमाने के, के लिए कितने पाप करने पड़े हैं। श्रीमद् भागवत गीता में भगवान कृष्ण ने कई नीतियों के उपदेश दिए हैं। इसमें बताए गए एक श्लोक के अनुसार जो मनुष्य ये चार आसान काम करता है उसे निश्चित ही स्वर्ग की प्राप्ति होती है। ऐसे मनुष्य के जाने अनजाने में किए गए पाप कर्म माफ हो जाते हैं और उसे नर्क नहीं जाना पड़ता। आइए जानते हैं उन कामों के बारे में। कलयुग में सत्य और असत्य का पता लगाना आसान नहीं है। कौन सा व्यक्ति सत्य बोल रहा है और कौन सा झूठ, ये पता लगाना मुश्किल है। सत्य बोलना, किसी भी व्यक्ति की बात को सुनने मात्र से ये नहीं कहा जा सकता कि वो झूठ बोल रहा है या सच। अगर आपने भूतकाल में कोई गलत काम किया है तो आप शेष बचे जीवन में हमेशा सत्य बोलकर पापों का प्रायश्चित कर सकते हैं। दान, किसी भी अनजान व्यक्ति की बिना किसी वजह से मदद करना, इसे दान करना कहते हैं। दान करने का अर्थ है किसी जरूरतमंद को वो चीज निशुल्क उपलब्ध करवाना जिसे पाने में वो अक्षम है। दान करने से पहले या बाद किसी को भी दान के बारे में नहीं बताना चाहिए। दान को हमेशा गुप्त ही रखना चाहिए। आत्मसंयम, कई बार ऐसा होता है कि हमारा मन और दिमाग दोनों विपरीत दिशा में चलते हैं और हमरे हाथों न चाहते पाप हो जाता है। गीता में दिए गए ज्ञान के अनुसार मन को वश में कर लेने से व्यक्ति द्वारा किसी पाप को करने की संभावना रहती है, लेकिन इस पाप को आपके जीवन में कोई उलझन नहीं हो सकती है। ध्यान या जप, कलयुग में ऐसे लोग बहुत कम बचे हैं जो रोजाना भगवान की पूजा पाठ करके भगवान को प्रसन्न करने के लिए नहीं, बल्कि स्वयं का स्वयं से मिलन करवाने के लिए की जाती है। ध्यान लगाकर भगवान से मिलने का आस लगा रखे हो। आत्मध्यान करके हम आत्म साक्षात्कार कर सकते हैं। नियमित रूप से स्वच्छ मन से जप या ध्यान करने से भूल काल से हुई गलतियों से पार पाया जा सकता है। तो दोस्तों, आपकी क्या राय है पाप और पुण्य के बारे में? वीडियो पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्ण जरूर लिखे। धन्यवाद।